श्री गनेशा या नमाहा ये राशी फल चंद्रा राशी पर आधारित है चंद्रमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिती लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहुत ज़्यादा प्रभ दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपके पहले भाव में लगनस्थान में यानि आपकी राशी में ही रहेंगे जी हाँ चंद्रमा की ये पोजीशन आपके लिए काफी अच्छी रहेगी इसका मतलब ये दिन आपके लिए बहुती बढ़िया जाने वाला है इस समय में आपकी हर पसन रहेगा टेंशन फ्री रहोगे पॉजीटिव सोच के साथ आज की दिन की सुरवात होगी ये समय नोकरी करने के लिए उत्तम है जी हाँ नोकरी पेशा लोगों के लिए समय बढ़िया रहेगा इस समय में अगर आपको निवेश करना है तो निवेश जरूर करे क्योंकि चार गुना फल तक इस समय में आपको प्राप्त हो सकता है जो लोग डेली में कमा रहे हैं जिनका इंकम डेली में दिखाई दिता है उन लोगों के लिए ये समय बहुती बढ़िया रहने वाला है और अगर आप पार्टनर्शीप में बिजनेस करते हैं तो बिजनेस लव लाइप में इस समय में रोमैंटिक माहोल रहेगा लव लाइप के लिए दिन काफी अच्छा है अगर भविश्य के निरने लेना चाहते हो या आपने प्यार का इजहार करना चाहते हो तो समय आपके लिए अनुकुल है सफलता मिल सकती है आपकी लगबग सारी पड़ाय में कॉंसेंट्रेट कर पाओगे इस समय चंद्रमा की क्रिपा आपको मिल रही है चंद्रमा आपको एका ग्रता दे रहे है जिस वज़े से आप कम समय में ज्यादा भरपूर रहोगे इस दिन का पूरा लाब उठाए इस दिन आप के लिए औरेंज रंग का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा और लकी रंबर रहेगा नो नंबर दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा च्या रहेगा